मुख्य मंत्री ममता बनर जी ने केंद्र सरकार पर हमला बोला है तो ममता ने कहा संसद में भी काम नहीं हो रहा आवाज को दबाया जा रहा है केंद्र सरकार पर ये बड़ा हमला बोला है ममता बनर जी ने इमर्जेंसी से भी गंबीर हालाद बताए हैं मम्ता बनर जी ने तो मम्ता बनर जी का केंद्र सरकार पर बड़ा आरोप देखना चाहते हैं सच्चे दिन और अब पूरे देश में खेला होबे मेरा फोन है किया गया अब इसे को और पीके का भी फोन है किया गया है तो ममता बनर जी ने जिस तरीके से खेला होबे के नारे को लेकर के और उसी नारे के सहारे पस्चिम मंगाल की सत्ता पर काबिज हुई है अब कहीं न कहीं ममता बनर जी का ये केंदर पर निसाना केंदर की सत्ता पर काबिज होना ये निसाना साधना ये साबित कर रहा है क्यों उन्हें कहा कि उनके फोन को टैपिंग की गई है और इसके साथ ही सरकार पर अन्य कई आरोप लगाए हैं पस्चिम मंगाल की मुख्यमंत्री मंता बनर्जी ने कहा संसद में भी काम नहीं होने दिया जा रहा और आवाज को दबाया जा रहा है इमर्जिंसी से भी गंभीर हाला पैदा हो गए हैं वर्तमान की ऐसे हालात हैं मंता बनर्जी का ये बड़ा आरोप देखना चाहते हैं सच्चे दिन अब पूरे देश में खेला होबे मंता बनर्जी ने ये बात कही है और उन्हेंने कहा है कि मेरा फोन है किया गया अभिशेक और पीके का भी फोन है किया गय सबी दलों के साथ वो बैठक करेंगी और उनके साथ इस मुद्दे पर चर्चा करेंगी तो मंता बनर्जी ने कहा है कि इमर्जिंसी से भी गंभीर हालात पैदा हो गए हैं वर्तमान की इस्थिती जो है वो इमर्जिंसी से भीबत्तर हालात हैं अब देखना चाहते हैं सच् की हर ख़बर की हर दस्तक को देखने के लिए एन्वी न्यूज के यूट्यूब चैनल को करें सब्सक्राइब और फेस्बुक पेज को करें फॉलो उठाइए रेमोर और जुड़िये एन्वी न्यूज के साथ टाटास्काय चैनल नंबर 1927 और एर्टेल चैनल नंबर 356 पर अ अवेलेबल है एन्वी न्यूज आपकी बॉलंद आवाज आपकी बाद